Hello everyone, welcome back to my channel Series Talks दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाला है Woot की Original Series जो रिलीज हो चुकी है जिसमें आपको टोटल 6 एपिसोड मिलने वाला है करीब 20-20 मिनिट की लेंद की है और इस Series का नाम है ख्वाबो के परिंदे जिहां दोस्तों confuse मत हुएगा क्योंकि ख्वाबो के परिंदे एक सॉंग का भी नाम है जिन्दगी ना मिलेगी दोबारा से जिहां दोस्तों जिन्दगी ना मिलेगी दोबारा आपको यादी होगा एक बोगती fun और friends वाली फल्म है और spoilers नहीं देने वाला लेकिन आप समझ ही गोई होंगे कहीना कहीना कि यह जो story है कहीना कहीना जिंदगी ना मिलेगी दुबारा की तरह similar है और वही trip से related है दोस्तों से related है काफी emotions और काफी ड्रामा और काफी fun भी नजर आने वाला है आपको आपको यह बता देता हूं कि सीरी और काफी ज़्यादा अच्छा दिखाया गया है आपको इस वेब सीरीज में वेब सीरीज ज़्यादा लंबी नहीं है जैसा आपको बता दिया अच्छा ही episode ऐसे 20-20 minute के आप इसे जल से जल देखकर खतम कर सकते हैं आपको बहुत ज़्यादा अच्छा लगने वाला है सीरी इसमें आपको काफी ज़्यादा इमोशन भी नजर आने वाल है जैसे मैं आपको बता दिया दोस्तों के वीज में जगडे और भी काफी चीज़े नजर आने वाली है जो day to day reality में भी होती है और जिसको आप definitely relate भी कर सकेंगे सबसे best part यह है इस film की जो directing की गई है बहुत अच बहुत अच्छी तरीके से दिखाए गए हैं और दोस्तों के साथ आप जब ट्रिप पर जाते हैं तो जैसा लगता है बिलकुल उसी तरीके से चीज़े दिखाए गई है जो कि एक बहुत ही अच्छी बात है इस web series के अंदर दोसरी चीज़ बात करे तो इस web series के सबसे best part मु यह है कि इस web series की story काफी जादा predictable और कुछ जादा unique नहीं है आपको पता ही होगा ऐसे बहुत सारे web series है जो ऐसे बने है ट्रप्स के उपर जो famous है जैसे कि यह जवानी है दिवानी जिन्दगी नमीलेगी दूबरा उस तरह की similar concept है दोस्तों के बीच में तो आप चीज़े आर है क्योंकि मुझे तो average और अच्छी ही लगी और आपको recommend करूँगा कि एक पर आप इसे definitely देख सकते हैं तो बस दोस्तों जादा बात ना करते वह आपसे विदा लेता हूं और conclude करते वह यही कहूंगा कि अगर वीडियो अच्छा लगा तो like or share कर देना comment section में लिखकर जरू झाल